इसमें जो पहला आपका पोस्ट है FIELD ENGINEER ELECTRICAL, इसमें टोटल जो VACANCY है 30। दूसरा जो आपका पोस्ट है आपका FIELD ENGINEER CIVIL, इसमें टोटल 8 पोस्ट है। और तीसरा जो आपका FIELD SUPERVISOR ELECTRICAL, इसमें 47 पोस्ट है। और अगला जो पोस्ट है आपका FIELD SUPERVISOR CIVIL, इसमें टोटल 12 पोस्ट है। और इसमें वेरियस जैसे कि अनरिजर्व एस सी एस टी, इसका भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ दिया गया है, ये मैं सारा नहीं बता रहा हूँ। और एक सर्विसमैन के लिए भी कुछ पद दिया गया है, यहाँ साइड में देख सकते हैं। पहला जो आपका पोस्ट है FIELD ENGINEER ELECTRICAL, इसका जो आपका अपर एज लिमिट जो है 29 साल मैक्सिमम आपका है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है B E, B tech, B S C, वो भी आपका इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन से होना चाहिए और आपका मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए। और जो आपका एस टी, एस टी और पी डब्ल्यू कैंडिडेट के लिए पास मार्क्स इसे मांगा गया है। और इसके लिए आप लोगों ने electrical, electrical power, electrical and electronics, power system supply, power engineering electrical से है तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका अगर इसके लिए आपका एक्सपीरियंस है वो एक साल का आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है आपका आपके designing, engineering, construction, testing and commissioning, electrical work, ये सारा में आपका मांगा गया है एक्सपीरियंस। दूसरा जो आपका है FIELD ENGINEER CIVIL, इसमें भी आपका मैक्सिमम आपका 29 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसके लिए आपका B E, B tech, B S C अगर सिविल डिसिप्लिन से है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपका मिनिमम 55% मार्क्स आपका होना चाहिए general O B C, E W S R S T candidate के लिए। और एस सी कैंडिडेट के लिए इसमें खाली पास आउट मार्क्स मांगा गया है। और इसमें भी आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है जो आपका है design, engineering, construction, testing and commissioning, civil work, इस सारा में आपका rural electrification, distribution management system, sub transmission, transmission lines, sub station, ये सारा में आपका एक्सपीरियंस होना जरूरी है। अगला जो आपका पोस्ट है FIELD SUPERVISOR ELECTRICAL, इसमें भी आपका 29 ईयर्स आपका मैक्सिमम है, उससे ज़्यादा नहीं आपका होना चाहिए। और इसमें डिप्लोमा मांगा गया है आपका, वो भी मिनिमम आपका 55 मार्क्स चाहिए। और अगर आप S T S C P W candidate हैं तो आपको खाली पासिंग मार्क्स इसमें आपको चाहिए। अगर हायर क्वालिफिकेशन आप लोग रखें जैसे B tech, B E, M tech, M E, E T C, अगर आप लोगों का डिप्लोमा नहीं है तब इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। इसके लिए आपको डिप्लोमा ज़रूरी है। और इसके लिए आपका जो डिसिप्लिन है जैसे electrical, electrical power, electrical and electronics, power system engineering, power engineering, electrical, ये सारा ब्रांच के लिए को अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए आपका एक साल का आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है, वो भी आपका कंस्ट्रक्शन, टेस्टिंग में, कमीशनिंग में, इलेक्ट्रिकल वर्क में, वो भी आपका रूरल में, डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट सिस्टम में, सब ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन लाइंस, सब स्टेशन में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं।
और अगला जो आपका पद है फील्ड सुपरवाइज़र सिविल, इसके लिए आपका जो डिप्लोमा मांगा गया अभी आपका सिविल इंजीनियरिंग से आपका इसके लिए 55 परसेंट मार्क्स मांगा गया है। और आप जो अगर O B C E W S S T candidate है तो उसको आपको 55 परसेंट मार्क्स चाहिए, और अगर एस सी कैंडिडेट है तो खाली पास मार्क्स आपका पास है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए भी आपका एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, और वो भी आपका है construction testing, commissioning, civil work और रूरल इलेक्ट्रिकल में, डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट सिस्टम में, सब ट्रांसमिशन में, ट्रांसमिशन लाइंस में, सब स्टेशन में, अगर इन सारा फील्ड में किसी में भी आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो आपका बेसिक रहेगा तीस हज़ार रहेगा, प्लस इंडस्ट्रियल डीए दिया जाएगा, प्लस एचआरए दिया रहेगा, और पर्क्स आपका थर्टी फाइव परसेंट आपका जो है बेसिक का है थर्टी फाइव परसेंट आपको दिया जाएगा। और और पोस्ट नंबर जो है आपका तीन और चार के लिए इसमें तेईस हज़ार पर मंथ आपको दिया जाएगा। इसमें industrial DA plus HRA plus perks आपका थर्टी फाइव परसेंट जो आपको बेसिक का वो भी आपको दिया जाएगा। एचआरए आपको जो दिया जाएगा वो पा, power grid perks thirty five percent basic pay का आपका दिया जाएगा। मतलब आपका जो सैलरी बनेगा लगभग पचास से साठ हज़ार पर मंथ आपका इसमें सैलरी बनेगा। तो बहुत अच्छा आपका अपॉर्चुनिटी है इसमें। एक साल में आपका बारह डेज़ का कैजुअल लीव रहेगा, दस डे का सिक लीव रहेगा और तीस डे अर्न लीव रहेगा। तो इतना ज़्यादा ही लीव आपको दिया जाएगा। आपका इसमें जो पीएफ का बारह परसेंट आपका बेसिक पे का हर मंथ आपका कटाएगा कटेगा। इसका जो आपका सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू के थ्रू ही हो पाएगा। और इसके लिए जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा वो पचहत्तर मार्क्स का होगा और उसमें टू पार्ट होगा। आपका फिफ्टी क्वेश्चन जो रहेगा उसमें डिसिप्लिन से रहेगा और पार्ट टू जो रहेगा उसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपका एप्टीट्यूड से रहेगा। आपका क्वालिफाइंग मार्क्स जो अनरिजर्व कैटेगरी का चालीस परसेंट मांगा गया होगा और जो रिजर्व कैटेगरी है मान लीजिए S C S T O B C इन सब का थर्टी परसेंट मार्क्स आएगा तो बिल्कुल अपना क्वालिफाई कर कर जाएगा। आज जो जो स्क्रीनिंग टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे उन्हीं को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। आपका जो पचास क्वेश्चन रहेगा वो डिप्लोमा का सिलेबस रहेगा उसमें, और आपका एप्टीट्यूड जो टेस्ट रहेगा पच्चीस क्वेश्चन, इसमें आपका logical reasoning, data interpretation, comprehension, vocabulary, data sufficiency and numerical ability, ये सारा सा आपका क्वेश्चन रहेगा। आपका फाइनल जो मेन मेरिट बनेगा आपका वो आपका इंटरव्यू में जो आपका परफॉर्मेंस रहेगा और रिटन टेस्ट में जो आपका परफॉर्मेंस रहेगा उसी के हिसाब से आपका फाइनल मेरिट बनेगा, फाइनल सिलेक्शन उसी के थ्रू हो पाएगा।
और आपका पहला नंबर और दूसरा नंबर जो पोस्ट है FIELD ENGINEER ELECTRICAL CIVIL के लिए, इसके लिए आपको चार सौ रुपये का फ़ी देना पड़ेगा। और तीसरा नंबर चौथा नंबर जो पोस्ट है इसमें FIELD SUPERVISOR ELECTRICAL CIVIL का तीन सौ रुपये आपको फ़ी आपको देना पड़ेगा। आपको जो अप्लाई करना है, यहाँ वेबसाइट को मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ, ये देखिए W W W dot power grid dot in, इसमें आप लोगों को जाना है। उसके बाद कैरियर सेक्शन में जाना है, फिर वहाँ पर ही जॉब अपॉर्चुनिटी में जाना है, फिर वहाँ ओपनिंग में जाना है, फिर उसके बाद रीजनल ओपनिंग में जाना है, फिर नॉर्थ रीजन वन, फिर दिल्ली रिक्वायरमेंट में क्लिक करना है, फिर वहाँ पर एक contract position and then engagement में आपको क्लिक करके अपना सारा फॉर्म फिलअप कर देना है। इसमें कुछ कुछ आपका जैसे कि फ़ोटो जो रहेगा वो आपका जेपीजी फॉर्मेट पर रहना चाहिए और सिग्नेचर जो आपका अभी जेपीजी फॉर्मेट पर रहेगा। सिग्नेचर का जो साइज़ है आपका तीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फ़ोटो का साइज़ जो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और आपका जैसे डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ जिसमें मैट्रिक या फिर बर्थ सर्टिफिकेट हो, उसमें वो आपका जो बनाइएगा पी डी एफ फॉर्म में उसका एक एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और क्वालिफिकेशन जो है आपका मार्कशीट सारा सेमेस्टर का वो आपका मैक्सिमम दस एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास एम्प्लॉय एक्सचेंज सर्टिफिकेट है तो उसको भी आप लोग कम से कम पीडीएफ बना लीजिएगा, उसका भी साइज़ आपका एक एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपका जब सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा फिर आप लोगों को कैरियर पे में जाना है, फिर जॉब अपॉर्चुनिटी में, फिर ओपनिंग्स में, फिर रीजनल ओपनिंग में, फिर concern advertisement and candidate login link पे क्लिक करके फिर आपको पेमेंट कर देना है। इसका जो आपका ऑनलाइन आप जो पेमेंट है और ऑनलाइन फॉर्म फिलअप का है छब्बीस चार दो हज़ार इक्कीस स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट आपका है नौ पाँच दो हज़ार इक्कीस तक। तो आपका जो डेट ऑफ इंटरव्यू होगा, रिटन टेस्ट होगा, वो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसमें जो भी इम्पोर्टेंट था मैंने सारा कुछ बता दिया। इस VACANCY को आप लोग जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस VACANCY को भरें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया VACANCY डालूं उसकी जानकारी आपको मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching.